दोस्तों साल 2-1 में फिल्म रिलीज हुई थी गदर एक प्रेम का था और लगान आज किस वीडियों में बात करेंगे इन दोनों फिल्मों के बॉक्स ओपस कलेक्शन बजट और हेट ओफ लॉफ के बारे में साल 2-1 में दोनों फिल्मों में कौनची फिल्म ने सबसे आदा बॉक्स ओपस कलेक्शन किया था और दोनों फिल्मों में कौनची फिल्म हिट रही थी कौनची फिल्म फिलॉप रही थी सब कुछ इस वीडियों बात करेंगे पहले बात कर लेते हैं फिल्म गदर के बॉक्स अपस कलक्षन के बारे में गदर फिल्म रिलीज हुई थी 15 जून 2001 को एक एक्षन ड्रामा फिल्म थी और इस फिल्म को डारेट किया था अनिल सर्मा ने एंड प्रिडूस किया था नितिन कैनी ने इस फिल्म के मुख कलाकार थे सनी देवल, अमिसा पटेल और अमरेसपुरी इस फिल्म को 350 स्क्रिन्स में रिलीज किया गया था अगर बात करें इस फिल्म के बजट की गदर फिल्म का 82 था 19 करोड और इस फिल्म ने अपने पहले दिन 1 करोड 40 लाग की कमाई की थी इस फिल्म का इंडियन एड कलक्सर रहा था 76 करोड 88 लाग दोस्तों इस फिल्म ने अपने पहले अपते में 9 करोड 28 लाग की कमाई की थी और बल्ड बाइडेस मूवी ने 13 करोण 12 लाक की कमाई की थी अगर बात करना फिलम गदर के हीटर फ्लॉप की तो ये एक आल टाइम ब्लॉकपश्टर फिलम साबित हुई थी दोस्तों गदर फिलम को सनी देवल की सबस्द कमाई करने वाले फिलमों में गिना जाता है लगान फिलम को 270 स्क्रीज में रिलीज किया गया था अब बात कर लेते इस फिलम के बॉक्स ऑपक्स कलेक्शन और बजट की बारे में लगान फिलम का बाइट था 24 करोड और इस फिलम ने पहले दिन एक करोड की कमाई की थी और पहले हपते में इस मूवी ने 6 करोड 63 लाग की कमाई की थी लगान फिलम का इंडियन एट कलेक्शन रहा था 34 करोड 30 लाग और इस फिलम का बर्ड़ बाइट कलेक्शन रहा था 65 करोड 97 लाग दोस्तो अगर बात करें लगान फिलम के हिटो फ्लॉप की तो एक हिट फिलम साबित हुई थी दोस्तो इन दोनों फिलमों में आपको कौन सी फिलम ज्यादा पसंद आई थी कमेट करके जरू बताएं अगर आप भी जानना चाहते हैं अपनी मन फिलम का बॉक्स अपिस कलेक्शन तो कमेट करके जरू बताएं हम मिलते हैं आपस अगली वीडियो में तब तक लिए जैहिंद